कश्मीर नाम सुनकर ही एक खूपसूरत अहसास होता है लेकिन इस कश्मीर के हालात कभी ऐसे थे कि जिससे कश्मीर का नाम सुनकर रॉंटे खड़े हो जाते थे लेकिन अब नजारा बदल रहा है जिस कश्मीर में गोलिया चलती थी वहाब तिरंगा फहराया जाता है और लोग इस बात के गवा है कि जब से मोधी सरकार आई है तब से कश्मीर की तस्वीर बदल गई पिये मोधी जो चाहते थे वो हो रहा है कश्मीर बदल रहा है लोग कहते हैं पिये मोधी ने भारत को उसका कश्मीर और कश्मीर को उसका हग दिलवाया है जा एक ऐसे ही खबर आई है जिससे पता चलता है कि मोधी सरकार ने सच में कश्मीर की तस्वीर को बदल कर रख दिया है चलिए अब आपको पूरी खबर बताते हैं दरसल कश्मीर को करीब तीन दश्रकों के बाद मनुरंजन का बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है इस सिनमा घरों को आतंकियों ने बंद करवा दिया था अब वहां 32 साल बाद सिनमा हॉल खुलने वाले हैं हिंदुस्तान के एक रिपोर्ट के मुताबिक मंगलवार को लेटिनेंट जेनरल मनुत सिनहा ने घाटी के पहले मल्टिपलेक्स काउट घाटन कर दिया है रविवार को भी सिनहा ने दक्षिन कश्मीर के सोपिया और पुलवामा जिलों में सिनमा घरों की शुरुवात की थी खबर है कि आई एन ओएक्स शेन के इस मल्टिपलेक्स में आमर खान स्टार की लाल सिंग चड़ा की प्रेमिर से फिल्मों का प्रदर्शन सुरू होगा आपको बता दे इस मल्टिपलेक्स में तीन स्क्रीन होगी जहां 522 दर्शक 171 बार में फिल्म का आनन्द उठाएंगे एक बार फिर से अब आप ये भी जान लिजे कि सबसे पहले यहां कौन से फिल्म लगेगी और आगे कौन से फिल्म लगेगी सबसे पहले यहां आमिर खान की फिल्म लाल सी चड़्धा दिखाए जाएगी इसके बाद 30 सितंबर को सैफ अलिखान और रितिक रोशन की फिल्म विक्रम वेधा का प्रदर्शन होगा फिल्हाल दिन में सुभा 9 बजे से लेकर शाम 6 बजे की बीच तीन शोर चलाने की हमने देखा है कि 30 सालों से यहां ऐसे कोई चीज नहीं हुई थी तो हमने सोचा क्यूं नहीं फिर हमने शिरुवात की युवाव को सिनमा में सुविधाय मिलनी चाहिए जो उन्हें जम्मू या देश के दूसरे शहरों में मिलती है हम जल्दी जम्मू कश्मीर के हर जिले मे ऐसे बहु उद्देश सिनमा हॉल बनाएंगे आज मैं ऐसे सिनमा हॉल पुलवाम और सोपिया के युवाव को समर्पित करता हूँ उन्होंने कहा कि अंतनाग, श्रीनगर, बांदिपुरा, गानदेरबल, डोडा, राजगौरी, उंच, किष्तावाड और रियासी से जल्द सिनमा हॉल का उद्घाटन किया जाएगा, ये पूछे जाने पर कि क्या सरकार इससे कोई संदेश देना चाहती है, सिनमा न कहा कोई संदेश नहीं है, आपको बता दे इससे पहले 1990 की समय भी कुछ सिनमा घरों को खोलने की कोशिश की गई थी, लेकिन आतंकियों ने इससे स गर्दों की तरफ से मिली धमक्यों की चलते इसे बंद कर दिया गया था, फिलाल इस फैसले पर 32 साल बाद कश्मीर में सिनमा घर खुलने पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा